दोस्तों, छूटी हुई क्लास मतलब संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक कौशल का जो बचा हुआ हिस्सा था उसको आज हम लोग कवर करेंगे। जिन लोगों को डर है कि csat में उनको दिक्कत आ सकती है या फिर जिनकी मैथ्स और रीजनिंग कमज़ोर है, तो उनके लिए ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो अब तक जितनी भी स्टेट पीसीएस परीक्षाएं हुई उन सब में जहाँ-जहाँ संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक कौशल पूछा जा रहा है उन सब के सवाल आपको उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इन सवालों को देखकर ही आपको इस बात का पूरा भान हो जाएगा या भरोसा हो जाएगा कि सवाल किस तरह से रिपीट होते हैं। तो ये अगर कर लेंगे तो csat का जो हवा है वो काफ़ी हद तक समाप्त हो जाएगा आपके अंदर से। तो बचे हुए सवाल मतलब जहाँ तक कर लिया था उससे आगे बढ़ते हैं। सवाल है, संप्रेषण प्रभावी होने के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? इसको सूक्ष्म होना चाहिए, यथेष्ट होना चाहिए, उसकी पंक्ति लंबी होनी चाहिए। यही कथन सही नहीं है और उसे समयोचितता के संबद्ध होना चाहिए, यह कथन भी सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही उत्तर होगा। संप्रेषण क्या है साथियों? एक तरह से साधारण शब्दों में कहें तो बातचीत को ही संप्रेषण कहते हैं और इसको जो है या तो लिखित रूप में या फिर भाव भंगिमा के माध्यम से या फिर सीधे बोलकर संपन्न किया जाता है। तो संप्रेषण की कई विधियां हैं और संप्रेषण को जो है इन्हीं के आधार पर सात भागों में विभाजित किया जाता है। ये भी याद रखना है, आपसे सीधे-सीधे पूछा जा सकता है कि संप्रेषण कितने प्रकार का होता है, मतलब बातचीत कितने प्रकार की होती है। ये बातचीत साथियों संगठन के संदर्भ में होती है या कोई संस्था है उसके संदर्भ में होती है, इतना याद रखिएगा। तो सात प्रकार, सात प्रकार का संप्रेषण होता है। मौखिक, फिर है लिखित, फिर औपचारिक और फिर है अनौपचारिक, और इसके बाद है क्षैतिज। जब समान पद के अधिकारियों के बीच संप्रेषण होता है अर्थात बातचीत होती है तो उसको कहते हैं क्षैतिज संप्रेषण। ऐसे ही अधोमुखी, अधोमुखी संप्रेषण, जब कोई ऊंचे दर्जे का अधिकारी, किसी संस्था की बात हो रही है या संगठन की बात हो रही है, ऊंचे दर्जे का अधिकारी नीचे वाले से बातचीत करता है तो उसको कहते हैं अधोमुखी संप्रेषण। और एक होता है ऊर्ध्वमुखी, तो जो नीचे दर्जे का अधिकारी है या फिर कनिष्ठ अधिकारी है, वह वरिष्ठ से संप्रेषण करता है, बातचीत करता है, तो उसको ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण कहते हैं। जैसे छुट्टी के लिए अर्जी देना या कोई और बातचीत करना। और अनौपचारिक साथियों संप्रेषण, इसको जो है अंगूर, अंगूर लता संप्रेषण कहते हैं। अनौपचारिक आप लोग जान ही रहे हैं कि साधारण जैसे दोस्तों के बीच बातचीत होती है, कोई नियम विनियम उसमें लागू नहीं होगा। तो इसमें क्या होता है, लोग जो सुन लेते हैं उसी को आगे स्थानांतरित कर देते हैं, तो उसमें थोड़ी बहुत मिलावट होती चली जाती है। जैसे अंगूर के गुच्छे पर अंगूर लगे होते हैं, वैसे ही जब संप्रेषण होता है तो कोई एक बात या संप्रेषण की सामग्री होती है, उसमें कुछ और चीज़ें जुड़ती चली जाती हैं, क्योंकि यह अनौपचारिक होता है, इसमें कोई बंधन, कोई नियम काम नहीं करता है। इसलिए अनौपचारिक संप्रेषण को अंगूर लता संप्रेषण कहते हैं, याद रखिएगा। तो ये जो हो गई बात संप्रेषण की, बार बार संप्रेषण शब्द आएगा इसलिए इसको क्लियर करना जरूरी था। पत्र, टीपें, नोटिस, बुलेटिन, तार, टेलेक्स, नियम, हस्त पुस्तिका आदि उदाहरण हैं किसके साथियों? त्वरित लिखित संचार के, याद रखिएगा। विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक संप्रेषित निम्नलिखित में से कौन एक संप्रेषित करना कठिन होता है? परंपरागत दृष्टिकोण से, यथास्थिति के अनुरूप विचार, नए विचार तथा नई प्रक्रियाएं, इनको संप्रेषित करना कठिन होता है क्योंकि लोग जल्दी इनको स्वीकार नहीं करते हैं। तो इस तरह से विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। फिर संप्रेषण से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? यह किसी संगठन के जीवन का प्राणधार है, एकदम जैसा कि अभी हमने संप्रेषण को समझा, किसी संगठन में संप्रेषण बहुत जरूरी है। यह संगठन को बांधने वाली शक्ति है, बिल्कुल जब संवाद अधिकारियों कर्मचारियों के बीच अच्छा रहेगा, संप्रेषण अच्छा रहेगा, तो संगठन जो है बंधा रहेगा। तीसरा है, यह प्रकृति से सदा औपचारिक होता है। अभी हमने कितने प्रकार पढ़े? सात प्रकार, उनमें से एक था औपचारिक और कई थे मौखिक, लिखित, अनौपचारिक। तो विकल्प सी सही नहीं होगा क्योंकि इसमें कहा गया है यह जो है सदा औपचारिक होता है, ये अनौपचारिक भी होता है, ये क्षैतिज भी होता है, ये अधोमुखी भी होता है, ये लिखित भी होता है। तो इस तरह से विकल्प सी सही उत्तर नहीं है। इसकी तकनीकी में बहुत से परिवर्तन हुए हैं, ये कथन भी सही है। तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा।
संप्रेषण का सार है साथियों क्या समझना। जी हाँ, जब बातचीत होती है तो उसका सार यही रहता है कि किसी ने, देखिए जो बात को कहता है उसको कहते हैं प्रेषक, और जो बात को सुनता है उसको कहते हैं प्रापक, याद रखिएगा, या प्राप्तकर्ता, या ऑडियंस को क्या कहते हैं हिंदी में, श्रवण तो सुनना होता है, सुनने वाले, सुनने वाला एक पक्ष होता है। तो वही अंतिम जो इसका निचोड़ है वो समझना ही होता है, मतलब जो बात कह रहे हैं वो समझ में आ जानी चाहिए सुनने वाले को। चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों, वीडियो को लाइक करिए, और पीडीएफ जो है फाइनल आपको दे दी जाएगी। कहाँ, टारगेट, इसी तरह से सर्च करिएगा Target Current ए के एक दो तीन, ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी और डेली क्विज भी कराई जा रही है करंट अफेयर्स की, तो ज़रूर ज्वाइन करें। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। प्रशासनिक व्यवहार दिए गए हैं और किस तरह का उनमें संप्रेषण होता है वो दिया गया है। परिपत्र भेजना किस तरह का साथियों संप्रेषण है, अधोगामी होगा, ऊर्ध्वगामी होगा या सांकेतिक होगा। तो परिपत्र ऊपर से नीचे के लिए भेजा जाता है, तो ये अधोगामी होगा, ए का दो हो जाएगा। लिपिक द्वारा पत्रावली में टिप्पणी करना, पीठ थपथपाना जो है सांकेतिक हो जाएगा, सी का चार। और एक प्रबंधक द्वारा दूसरे प्रबंधक से वार्ता करना, देखिए समान पद की बात हो रही है तो समानांतर संप्रेषण हो जाएगा। तो इस तरह से ए का दो और सी का चार और डी का एक होना चाहिए। देखते हैं, बिल्कुल जी हाँ साथियों, बी वाला विकल्प सही है। संप्रेषण किसी संगठन के कथन और कारण दिए गए हैं। संप्रेषण किसी संगठन के विभिन्न भागों और सदस्यों के बीच सूचनाओं, अवबोधनों और समझ का प्रवाह है। क्योंकि कारण जब लगा होता है तो हम क्योंकि लगा लेते हैं, क्योंकि संप्रेषण आदेश के प्रबंध, कार्य तथा श्रेणीबद्धता के संरचनात्मक सिद्धांतों में सम्मिलित है। तो कथन और कारण दोनों सही हैं और इस तरह से व्याख्या भी हो रही है, तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। औपचारिक संचारण साधारणतः प्रवाहित होता है साथियों तीन दशाओं में, याद रखिएगा। औपचारिक प्रेषण या संचार की बात हो रही है, वो कौन-कौन सी दशाएं होती हैं? अधो संचार, ऊर्ध्व संचार और समस्तरीय संचार। हाँ, मतलब जब वरिष्ठ अधिकारी नीचे वाले को संप्रेषित कर, संप्रेषण करता है नीचे वाले से, तो उसको कहते हैं अधो संचार। जब कनिष्ठ अधिकारी वरिष्ठ से संपर्क करता है, बातचीत करता है या संप्रेषण करता है, तो उसको कहते हैं ऊर्ध्व संचार। और जब समान स्तर के अधिकारी या कर्मचारी बातचीत करते हैं, संचार करते हैं, तो उसको समस्तरीय संचार कहते हैं। तो इस प्रकार औपचारिक संचार तीन दिशाओं में होता है। फिर कथन और कारण दिए गए हैं साथियों। पेपर में जो है, जहाँ पर लगे आपको कि हिंदी की, हिंदी का कोई शब्द समझ में नहीं आ रहा है, तो उसका तुरंत इंग्लिश वाला वर्जन देख लें, क्योंकि अक्सर होता है कि हिंदी में बड़ा ही क्लिष्ट जो है शब्द दे दिए जाते हैं, तो उनको अंग्रेजी में आसानी से समझा जा सकता है। हिंदी तैयार कर लीजिए, ये आपका तैयार हो ही रहा है। और ऐसा नहीं कि गणित और जो रीजनिंग है उसमें एकदम आप जीरो हों, कुछ तो सवाल कर ही लेंगे। तो इस तरह से हिंदी कर लेंगे, इसको कर लेंगे और थोड़ा बहुत गणित रीजनिंग कर लेंगे, मतलब अलग से प्रयास करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, इतने में नैया पार हो जाएगी। संचार के बिना कोई संगठन नहीं हो सकता है, सही बात है, क्योंकि संचार की प्रक्रिया उपरिगामी, निम्नगामी तथा पार्श्विक होती है। तो ये तो सही है, कारण भी सही है और कथन भी सही है, लेकिन साथियों व्याख्या नहीं कर रहा है। तो इस तरह से विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। पार्श्विक संचार का अभिप्राय क्या है, अभी हमने बात करी है। समान स्तर तक संचार जो है पार्श्विक संचार से संबंधित है। वही समान पद के जो कर्मचारी या अधिकारी हैं वो जब बातचीत करते हैं तो उसको पार्श्विक संचार कहते हैं। उम्मीद करता हूँ चीज़ें समझ में आ रही होंगी। संचार शब्द से बना है जो कि किस भाषा का है? लैटिन भाषा का। जी हाँ, संचार को communication कहते हैं इंग्लिश में, और लैटिन भाषा का एक शब्द है communis, C O double M U N I S, communis. इससे बना है communication, जिसका अर्थ होता है साथियों सामान्य। तो इतना याद रखिए, संचार शब्द जो है लैटिन भाषा से लिया गया है, सीधे पूछ लिया गया है सवाल। संचार के क्या उद्देश्य हैं साथियों? तो जानकारी देना इसका उद्देश्य है, तो विकल्प डी सही उत्तर है। संचार प्रक्रिया के तत्वों को सही क्रमानुसार लिखिए। तो संचार प्रक्रिया साथियों कैसे होती है? एक प्रेषक होता है, ये संचार करता है या संप्रेषण करता है, मतलब अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाता है। कैसे? संदेश के माध्यम से।
फिर संदेश की एनकोडिंग की जाती है, मतलब विशेष प्रकार के शब्द वगैरह इस्तेमाल होते हैं, एनकोडिंग होती है। एनकोडिंग के बाद एक माध्यम अपनाया जाता है कि किस तरह से संचार करना है या बात को पहुंचाना है। माध्यम के बाद जब पहुंचता है प्राप्तकर्ता के पास तो उसकी डिकोडिंग होती है, मतलब समझा जाता है जो उसके पास अपने किट वगैरह टूल्स होते हैं उनके आधार पर डिकोडिंग होती है। डिकोडिंग करता कौन है? तो प्राप्तकर्ता करता है। और उसके बाद जो अंतिम चरण आता है वो शोरगुल का आता है, याद रखिएगा। तो ये कुछ चरण हैं संचार के। तो सबसे पहले प्रेषक या फिर कूट बनाने वाला, फिर दूसरे नंबर पर संदेश आ जाएगा, फिर तीसरे नंबर पर एनकोडिंग हो जाएगी, मतलब कूट बनाया जाएगा, एनकोडिंग, एनकोडिंग। फिर चौथे नंबर पर, मतलब कूट बनाने वाला तीसरा वाला आ गया, फिर चौथे नंबर पर आ जाएगा माध्यम जिससे भेजा जाएगा। फिर पांचवें नंबर पर कूट खोलने वाला आ जाएगा, मतलब डिकोडिंग की जाएगी, डिकोडिंग। और फिर डिकोडिंग कौन करता है? प्राप्तकर्ता। अंततः प्राप्तकर्ता के ही पास तो पहुंचेगा संचार। फिर शोरगुल, मतलब जब प्राप्तकर्ता किसी चीज़ को पढ़ रहा होगा, समझ रहा होगा, तो शोरगुल भी हो सकता है। तो ये चरण हैं। तो इस तरह से इन चरणों को याद कर लेंगे जो अभी हमने बताए हैं, तो सवाल गलत नहीं होगा। तो इस तरह से विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा, जिस तरह से हम अभी की तरह अरेंज करेंगे तब। देखिए इन्होंने भी आठ संगठक बताए हैं संचार के, अब वही हमने बताए हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। देखिए सवाल रिपीट किया गया है। भाषा जो है साथियों बाधा से संबंधित है, क्योंकि संचार में भाषा अगर सही नहीं है तो वह एक बाधा के रूप में काम करती है। तो बी का दो सही हो जाएगा। अनौपचारिक साथियों क्या होता है? अपुष्ट संचार, तो सी का एक होना चाहिए। और व्यवस्था जो है सीधे उसी में आते हैं। भाषा बाधा होती है, अनौपचारिक संचार अपुष्ट संचार होता है, और व्यवस्था जो है प्रतिपुष्टि से संबंधित होती है। साइबरनेटिक्स जो है एंट्रोपी से संबंधित होती है। संचार प्रक्रिया में सूचना प्रेषित करने वाला सूचना प्राप्त करने वाले के साथ एक जैसा विचार कम्युनिकेशन कम कॉम कॉमननेस स्थापित करता है। निम्न पर विचार कीजिए। जब दूसरे के साथ संवाद होता है तो शब्दों, पत्रों इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। सही है। संचार में दो या अधिक व्यक्ति होते हैं, यह भी सही है। संवाद की प्रक्रिया सामान्य लक्ष्यों से प्रभावित रहती है, यह भी सही है। उपर्युक्त सभी, तो विकल्प डी वाला सही उत्तर हो जाएगा, सारे कथन सही हैं। संप्रेषण में किस का नियम प्रयुक्त होता है? ये सवाल एकदम रटने वाला, इसको रट लीजिए साथियों। Keep it short and simple के लिए इसका इस्तेमाल होता है किस का। संप्रेषण जो है छोटा होना चाहिए और साधारण होना चाहिए, तभी सामने वाला आसानी से समझ सकता है। निम्नलिखित में कौन संप्रेषण की बाधाओं में ग्रहीता की कमजोरी है? ग्रहीता मतलब प्राप्तकर्ता, मतलब जिसको बात कही जा रही, जिसको संदेश दिया जा रहा है। संप्रेषण का मतलब पुनः बता दूं, साधारणता बातचीत करना है, फिर चाहे वो लिखित रूप में हो, चाहे भाव भंगिमा के आधार पर हो, या फिर सीधे बातचीत करके हो। तो क्या है कमजोरी साथियों? पूर्वाग्रह। अगर पूर्वाग्रह मतलब पहले से किसी चीज़ के बारे में माइंडसेट बना लेना ही पूर्वाग्रह होता है। जैसे लड़कियां कमज़ोर होती हैं या लड़कियों में दिमाग कम होता है, इस तरह की विचारधारा विचारधारा वाला व्यक्ति, पूर्वाग्रह वाला व्यक्ति जल्दी से नारी सशक्तिकरण की बात को ग्रहण नहीं करेगा। तो ग्र, तो ग्रहीता की कमजोरी क्या होती? पूर्वाग्रह। फिर संप्रेषण की बाधाएं दी गई हैं और बाधाओं के प्रकार दिए गए हैं। ठीक है। शब्द भंडार की बाधा किससे आती है? भाषा से संबंधित होती है। दूरी जो है संप्रेषण की कैसी बाधा है? संरचनात्मक, एकदम कॉमन सेंस वाला सवाल है। कोलाहल जो है पर्यावरणीय बाधा है, एकदम सही है। जल्दबाजी जो है पारिस्थितिक बाधा है, याद रखिएगा। तो इस तरह से विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में संदेश का भाग नहीं है? संदेश का भाग नहीं है सक्रियता से सुनना। बाकी भंगिमा भी है, संकेत भी है और भाव भंगिमा भी है। भाव का मूर्त रूप मतलब भाव को व्यक्त करने के लिए जो शारी जो शारीरिक अभिव्यक्ति होती है उसी को भाव भंगिमा कहते हैं।
तो डी वाला उत्तर नहीं होगा, मतलब डी वाला विकल्प सही होगा। संचार एक सतत गत्यात्मक प्रक्रिया है, एकदम सही है साथियों। निम्न में से यह किनके मध्य समन्वय स्थापित करता है? प्रेषक और प्राप्तकर्ता के बीच। अभी ऊपर भी हम बातचीत कर चुके हैं इस पे। चैनल को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए। संचार के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? इस कथन को जो है आयोग ने मूल्यांकन से बाहर कर दिया, तो इसको हम लोग भी छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण के लिए बाधक नहीं है? तो फीडबैक जो है या फिर प्रतिपुष्टि। अब देखिए प्रतिपुष्टि ऐसे नहीं समझ पाएंगे, लेकिन इंग्लिश वाला टर्म अगर इसका पढ़ लेंगे तो फीडबैक हो जाएगा। तो फीडबैक इसमें बाधक नहीं है। बाकी मतांधता मतलब एक तरह से पूर्वाग्रह, परिवेश का प्रभाव और शोर जो हैं संप्रेषण मतलब बातचीत करने में बाधक हो सकते हैं। संप्रेषण के व्यवधान में सम्मिलित हैं। देखिए फिर से सवाल एक तरह से रिपीट कर दिया गया है। सूचना फिल्टर करना, क्षमता से अधिक सूचना, ये भी है। तीसरा है रक्षात्मकता, चौथा है उद्देश्य की सत्यनिष्ठा। तो ये तीनों वाले, ये तीनों कथन जो हैं संप्रेषण के व्यवधान में शामिल है। उद्देश्य की सत्यनिष्ठा इसमें शामिल नहीं है। कोई बात होती है तो यदि व्यक्ति रक्षात्मक मोड में रहे तब सही से संप्रेषण नहीं होगा। जैसे कुछ लोग होते हैं जो अपनी गलती जल्दी स्वीकार नहीं करते हैं, तो इस तरह से यह भी बाधा बन जाएगा डिफेंडिंग मोड। फिर है क्षमता से अधिक सूचना, जब रपटा के सूचनाएं देने लगेंगे किसी को तो सामने वाला बोर होने लगेगा। फिर है सूचना फिल्टर करना, अब सूचना दे रहे हैं किसी को तो कौन सी उसके काम की है कौन सी नहीं है, तो ये भी एक बड़ा काम हो जाता है सूचना फिल्टर करने का। तो यह भी एक तरह से बाधा ही है, बाधा ही होती है। तो इस तरह से पहला, दूसरा और तीसरा तीनों जो हैं संप्रेषण के व्यवधान में सम्मिलित हैं। तो इस तरह से विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। हम्म। जैसे बड़ा अधिकारी कोई किसी संगठन या संस्था में कोई ऊंचे पद का व्यक्ति है, अधिकारी है, वह सूचना को फिल्टर करेगा अपने हिसाब से, अपनी गलतियों को बचाएगा, तो फिर ये एक तरह का व्यवधान हो जाएगा, ऐसे समझिए इसको। फिर एक स्वस्थ व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन से माध्यम से सबसे अधिक ज्ञान प्राप्त करता है? तो देख कर जो है सर्वाधिक ज्ञान प्राप्त कर लेता है। जो चैतन्य दिमाग के लोग होते हैं, कबीरदास जैसे, वो चीज़ें देख कर ही दोहे गढ़ देते हैं, चीज़ें समझ लेते हैं।
संप्रेषण का सही अनुक्रम है। देखिए साथियों, अभी जो हमने आपको ऊपर बताया वही रिपीट कर दिया गया है। तो प्रेषक हो जाएगा सबसे पहले, प्रेषक संदेश बनाएगा और तीसरा जो है पाने वाला। तो इस तरह से विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को कठिन नहीं लग रहा होगा। निम्नलिखित में से कौन सा संदेश संप्रेषण का माध्यम है? उच्चरित, लिखित और भावभंगिमा व चिन्ह, तो तीनों हैं साथियों। तो विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा संप्रेषण प्रभावी होता है? जब संदेश और चिन्ह सही संप्रेषित होते हैं तो यही संप्रेषण प्रभावी होता है। तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण संदर्भ नहीं है? तो भौतिक और पर्यावरणीय संदर्भ, सामाजिक संदर्भ, मनोवैज्ञानिक संदर्भ और धार्मिक संदर्भ जो है वह संप्रेषण संदर्भ नहीं है, बाकी तीनों हैं। तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। फिर है, निम्नलिखित में से कौन सा अशाब्दिक संप्रेषण का स्रोत है? तो चित्रमय प्रदर्शन। जब चीज़ों को दिखाने लगेंगे तब वहाँ शब्दों की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो अशाब्दिक संप्रेषण यही है, चित्रमय प्रदर्शन। बाकी शाब्दिक हो गए सब, चाहे कहानी कहना हो, चाहे उदाहरण देना हो, चाहे प्रश्न पूछना हो। निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी संप्रेषण में मनोवैज्ञानिक अवरोध है? दोषपूर्ण प्रत्यक्षीकरण या दोषपूर्ण उच्चारण, दोषपूर्ण स्थान, दोषपूर्ण भावभंगिमा। तो कॉमन सेंस की बात है कि दोषपूर्ण प्रत्यक्षीकरण ही मनोवैज्ञानिक अवरोध अवरोध है। इसमें एक तरह से पुनः माइंडसेट की बात हो रही है, तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। दोषपूर्ण प्रत्यक्षीकरण को जब इंग्लिश में पढ़ेंगे रॉन्ग रॉन्ग परसेप्शन, तब इस सवाल का उत्तर आप आसानी से दे देंगे। संप्रेषण के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? यह एक गतिशील प्रक्रिया है, एकदम सही है, क्योंकि इसमें बातचीत होती है, अपने विचार दूसरे को पहुंचाए जाते हैं। यह एक स्थैतिक प्रक्रिया है, गलत। यह गतिशील और स्थैतिक दोनों है, यह भी गलत। यह ना तो गतिशील है और ना ही स्थैतिक है, यह भी गलत। तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। फिर है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में सबसे अधिक सहायक श्रव्य कौशल है?
निष्क्रिय श्रव्य, पूर्वाग्रही श्रव्य, प्रतियोगी श्रव्य और सक्रिय श्रव्य। तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। आँख, कान, नाक पांचों इंद्रियां जो हैं सक्रिय करके जो सुनता है वह सही से संप्रेषण में शामिल हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत प्रभावी संप्रेषण से संबंधित है? स्पष्टता, समन्वय, अवधान, पदानुक्रम। तो विकल्प सी जो है सही उत्तर नहीं होना चाहिए, पदानुक्रम होना चाहिए। तो डी वाला विकल्प सही है। अशाब्दिक संप्रेषण के लिए आवश्यक शर्त है प्रेषक और ग्राही दोनों शारीरिक रूप से स्वस्थ होने चाहिए अशाब्दिक संप्रेषण के लिए, मतलब जिनमें शब्दों का, जिस संप्रेषण में शब्दों का प्रयोग ना हो। ग्राही की मानसिक योग्यता उच्च होनी चाहिए। प्रेषक और ग्राही दोनों एक ही सांस्कृतिक परिवेश के होने चाहिए, या फिर प्रेषक की भाषा दक्षता जो है उच्च होनी चाहिए। तो इन चारों का अगर विश्लेषण करेंगे तो विकल्प सी सही उत्तर पाएंगे। प्रेषक और ग्राही दोनों एक ही सांस्कृतिक परिवेश के होंगे तभी बिना शब्दों के जो हैं अपनी बात, मतलब एक जो है इशारों या फिर भाव भंगिमा के माध्यम से अपनी बात कह देगा तो दूसरा समझ लेगा। यदि सांस्कृतिक परिवेश एक नहीं है तब वह संप्रेषण वहाँ पर सफल नहीं होगा। तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा, है ना। आपका दोस्त जो है वही आपकी भाव भंगिमा को देखकर चीज़ों को समझ पाएगा, ना कि कोई अनजान व्यक्ति। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण कौशल के मूल्यांकन का सर्वाधिक उपयुक्त पैरामीटर? देखिए प्राचल आप हिंदी में समझ कठिन कठिनाई से समझेंगे, लेकिन जब पैरामीटर पढ़ लेंगे तो अच्छा लगेगा समझने में। तो अवरोध मुक्त संप्रेषण, सरल भाषा, आमने सामने का संपर्क और पृष्ठ पोषण। अब देखिए पृष्ठ पोषण का इंग्लिश वाला पढ़ेंगे तो फीडबैक, तो विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। सर्वाधिक उपयुक्त पैरामीटर जो है फीडबैक होता है। फीडबैक देने का मतलब कि व्यक्ति ने जो है, जो प्रापक है या प्राप्त करता है, उसने बात को समझ लिया है तभी वह फीडबैक दे रहा है। तो इसलिए फीडबैक जो है सर्वाधिक उपयुक्त पैरामीटर है संप्रेषण का।
संप्रेषण प्रक्रिया में कौन सा क्रम जो है सही है? देखिए फिर से वही सवाल रिपीट कर दिया गया है। संप्रेषक, माध्यम, प्राप्तकर्ता, प्रभाव और संदेश। तो संप्रेषक पहले रहेगा साथियों। संप्रेषक क्या करेगा? संदेश तैयार करेगा। संदेश किसी माध्यम से भेजा जाएगा और जब भेजा जाएगा तो प्राप्तकर्ता को प्राप्त होगा और प्राप्तकर्ता को जब प्राप्त हो जाएगा तो वह प्रभावित भी होगा। तो इस तरह से विकल्प सी सही उत्तर होना चाहिए। नए माध्यम जैसे कि कंप्यूटर, टेली शॉपिंग, इंटरनेट और मोबाइल टेलीफोनी के द्वारा किए गए संप्रेषण को कहते हैं अन्योन्य क्रिया संप्रेषण। जी हाँ, एकदम आमने सामने जैसे बैठे हों इस तरह से बात होती है इन माध्यमों के द्वारा। तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। आप एक ऐसे क्षेत्र में परिवार नियोजन कार्यक्रम लागू करने के प्रभारी हैं जहां वर्तमान नीति का कड़ा विरोध हो रहा है। आप निवासियों को छोटे परिवार रखने की आवश्यकता मनवाना चाहते हैं, तो इस तरह उनको मनवाने के लिए आप किस तरह से संदेश को प्रेषित करेंगे या सर्वोत्तम तरीका आपका क्या होगा? इसीलिए साथियों ये संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक कौशल हम पढ़ते हैं और इसीलिए इसको शामिल किया गया है सिलेबस में, क्योंकि शासन प्रशासन में हम लोगों को इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो पहला विकल्प, निवासियों को स्वास्थ्य और जीवन स्तर सुधारने हेतु तो परिवार नियोजन की आवश्यकता तर्कसंगत रूप से समझाना। दूसरा है देर से विवाह एवं बच्चों के बीच उचित अंतर को प्रोत्साहित करना, या समझ में नहीं आएगा क्योंकि दो आंखें बारह हाथ की एक संकल्पना काम करती थी। किसी समय ऐसी फिल्में बनती थी कि जितने ज़्यादा हाथ उतना ज़्यादा काम होगा और जितना काम होगा उतना ही ज़्यादा दाम और नाम होगा। परिवार नियोजन युक्तियाँ अपनाने के लिए प्रोत्साहन प्रदान करना, केवल प्रोत्साहन दे के जो है परिवार नियोजन नहीं होगा। ऐसे लोगों से जिनका बंध्याकरण हो चुका है अथवा जो गर्भ निरोधक प्रयोग कर रहे हैं, निवासियों से प्रत्यक्षता बात करने का आग्रह करना। तो विकल्प ए सर्वाधिक सही तरीका है। निम्न में से कौन सा समीचीन क्रम है? सुनना, सोचना, विश्वास करना, फिर कार्य करना, या फिर विश्वास करना, सुनना, सोचना और फिर कार्य करना, फिर या फिर सोचना, विश्वास करना, सुनना और कार्य करना। तो सबसे पहले सुनना होना चाहिए। सुनोगे तभी तो सोचोगे, और जब सोचोगे तभी विश्वास करोगे कि सही है या गलत है। जब विश्वास हो जाएगा तो उसी के अनुरूप कार्य करोगे। तो इस तरह से विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। पेल्ज प्रभाव स्पष्ट करता है, ये सवाल रटने वाला है, इसको एकदम रट जाइए। समवर्ती प्रभाव के साथ संयुक्त वरिष्ठों की समर्थिता को, कनिष्ठों के समवर्ती प्रभाव के साथ संयुक्त समर्थता की मांग को, या फिर न्यून उपरिगामी प्रभाव के साथ संयुक्त वरिष्ठों की समर्थता को। तो विकल्प ए वाला जो है सही उत्तर नहीं, बल्कि डी वाला सही उत्तर होगा। उपयुक्त उपरिगामी प्रभाव के साथ संयुक्त वरिष्ठों की समर्थता को, तो पेल्ज प्रभाव, इसको रट जाइएगा, हमारे भी ऊपर से गया है ये। डोनाल्ड पेल्ज ने संगठनात्मक संचार के अंतर्गत यह सिद्धांत दिया कि प्रबंधनकर्ता की योग्यता और समर्थता के द्वारा कर्मचारियों अथवा अधीनस्थों के साथ प्रभावी संबंध और स्पष्ट संचार का मार्ग प्रशस्त होता है। यही जो है पेल्ज प्रभाव प्रभाव कहा जाता है। निम्न में से कौन एक कमजोर तर्क देने और किसी और उसे किसी और के नाम पर आरोपित करने ताकि आप उसका खंडन कर सकें को स्पष्ट करता है? पुतला का तर्क, इसको रट जाइए, विकल्प सी सही उत्तर है। स्ट्रामैन्स आर्गुमेंट। सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान को लागू करने के बहुत से कदम उठाए हैं। इस आंदोलन का राजदूत बनने के लिए कई सुप्रसिद्ध व्यक्तियों से अनुरोध किया गया है। यह दर्शाता है कि सुप्रसिद्ध व्यक्ति सरकार से बेहतर काम करेंगे या सुप्रसिद्ध व्यक्ति इस कार्यक्रम को आर्थिक योगदान देंगे या सुप्रसिद्ध व्यक्तियों के द्वारा अधिक नागरिकों को इस कार्यक्रम के लिए प्रेरित किया जा सकता है। तो स्वाभाविक सी बात है कि विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। विज्ञापन के उद्देश्यों पर विचार कीजिए और सही विकल्प चुनिए। लोगों की स्मृति को पुनः जागृत करना, उत्पाद के बारे में जागृति पैदा करना, राष्ट्रीय परिदृश्य पर किसी उत्पाद की स्थापना और उत्पाद के लिए नवीन बाजार का सृजन। तो इस तरह से चारों कथन सही हैं। क्रिस क्रिस आर्गिरिस के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक स्थिति किसी संगठन में समन्वय को सुसाध्य बनाने में सकारात्मक बाधा होती है? बहुत अच्छा सवाल है और इसको रट जाइएगा, रटने वाला सवाल है। प्रशासनिक योजना या अपुष्ट संदेश या मानकीकृत कार्य विधियां या सोपानिक प्रपीड़न। सकारात्मक बाधा की बात कही गई है साथियों, तो इसमें क्या होना चाहिए? विकल्प सी सही उत्तर होना चाहिए, ग्रेपे बाइन संदेश या फिर अनौपचारिक संदेश या फिर अपुष्ट संदेश। याद रखिएगा, ग्रेपा ग्रेपे बाइन का मतलब यही होता है।
फिर संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द हैं कौन से? वह और वे, मैं और वे, तुम और हम या तुम और मैं। तो विकल्प सी सही उत्तर होगा, तुम और हम। अशाब्दिक संचार में निहित है क्या? जिसमें शब्द ना हो वही अशाब्दिक होगा। देह भाषा एकदम सही है, मुखीय अभिव्यक्ति यह भी सही है, एवं लहजा, तो तीनों सही हैं, तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। कोई अधिकारी मीटिंग के दौरान अपनी लेखनी मेज पर पटक कर प्रकट करता है किसको? अरुचि को, थकावट को, उलझन को, क्रोध को। तो सही जवाब हो जाएगा क्रोध को। आपने भी कई बार ऐसा किया होगा, घर पे थाली पटक दी होगी माँ के सामने। अपने सहकर्मियों के साथ वार्तालाप के दौरान साधारणतया आप गंभीर रहते हैं, मुस्कुराते हैं, उनके विचारों के समर्थन में मुस्कुराते हैं या सही समय पर मुस्कुराते हैं। तो इसमें सही विकल्प क्या होगा? डी। हर समय मुस्कुराते रहेंगे तो लोग मनसुख नाम रख देंगे आपका। सही समय पे ही मुस्कुराना चाहिए। निम्नलिखित कारणों में से कौन आगे झुकने के धनात्मक वैयक्तिक संकेत द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है? अत्यधिक विश्वास, चिंतन के लिए समय लेना, एकाग्रता या विश्रांति। तो विकल्प सी सही उत्तर होगा, एकाग्रता। जब आप किसी को सुनते हैं तो हाथ पीछे करके गंभीरता से सुनते हैं, जिसका मतलब कि व्यक्ति एकाग्र है और आपकी बात पर तवज्जो दे रहा है। निम्नलिखित में से कौन संकेत असौहार्दपूर्ण समझा जाता है? किसी के हाथ को अपने हाथ में लेना या घूरना या दृष्टि संपर्क या मुस्कुराना। तो स्वाभाविक सी बात है कि घूरना जो है असौहार्दपूर्ण समझा जाएगा। कौन त्योरी चढ़ाने के नकारात्मक संदेश के उत्सर्जन का कारण है? अधीरता, अविश्वास, ऊबना या झुंझलाहट। तो झुंझलाहट जो है त्योरी चढ़ने का संकेत है। फिर मिलान करना है, नकारात्मक निजी व्यवहार दिया गया है और दूसरी तरफ उसके कारण दिए गए हैं। गले के पीछे एक हाथ रखना असहमति से संबंधित है। आंखें सिकोड़ना अस्वीकृति से संबंधित है। नाक सहलाना किससे संबंधित होगा?
इसको देख लेते हैं, बड़ा अजीब सवाल दे दिया गया है। गले के पीछे एक हाथ रखना असहमति से संबंधित है, आंखें सिकोड़ना अस्वीकृति से संबंधित है, नाक सहलाना अतिशयोक्ति से संबंधित है, यही कंफ्यूजन कर रहा था। और चश्मा उतार के नीचे रखना का मतलब है आप नहीं सुन रहे हैं, तो इसको रट जाइएगा। निम्नलिखित कारणों में से कौन आगे झुकने के धनात्मक वैयक्तिक संकेत द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है? देखिए फिर से रिपीट कर दिया गया है, एकाग्रता। फिर है निम्नलिखित में से कौन गैर मौखिक संप्रेषण से संबंधित नहीं है? तो इसमें क्या हो जाएगा? बातचीत। गैर मौखिक मतलब मुंह का इस्तेमाल ना हो जिसमें, तो शारीरिक हाव भाव, चेहरे की अभिव्यक्ति और प्रतीक इसमें शामिल रहेंगे। दूरसंचार एक उदाहरण है साथियों काय का? यांत्रिक संप्रेषण का, आरेखीय संप्रेषण का, वर्तुल संप्रेषण का या रेखीय संप्रेषण का। तो सही जवाब हो जाएगा यांत्रिक संप्रेषण का, क्योंकि इसमें यंत्रों का इस्तेमाल होता है। साइमन द्वारा प्रस्तावित निर्णय लेने की प्रक्रिया, निर्णय लेने की क्रियाओं में से निम्नलिखित में से विषम प्रक्रिया बताइए। तो विषम प्रक्रिया है तादात्म्यीकरण क्रिया, बाकी बुद्धिपूर्ण क्रिया, अभिकल्प क्रिया और चयन क्रिया तीनों जो हैं इसमें शामिल हैं। तो विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। अधोलिखित में से कौन निर्णय प्रक्रिया का अंतिम चरण है? समस्या की पहचान, निर्णय की प्रभावकारिता का मूल्यांकन, निर्णय मानदंड की पहचान या समस्या का समाधान करने वाले विकल्प का चयन। तो स्वाभाविक सी बात है कि विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। निर्णय की प्रभावकारिता का मूल्यांकन जो है तर्कसंगत निर्णय प्रक्रिया का हिस्सा है। इसके चरण निम्न होते हैं। पहले समस्या को परिभाषित किया जाता है, फिर उसके लिए निर्णय पद्धति मतलब कौन सी पद्धति अपनाई जाए उसकी पहचान की जाती है, फिर पद्धतियों को एक क्रम में निर्धारित किया जाता है, मतलब अगर दो तीन पद्धतियां अपनाई जाती हैं, फिर इनमें से विकल्पों को चुना जाता है और फिर विकल्पों का मूल्यांकन किया जाता है। तो अंतिम चरण मूल्यांकन करना है। पहला चरण समस्या को पहचानना है, याद रखिएगा। तर्कना के स्थापित नियमों के विपरीत निर्णयन प्रक्रिया में निहित है अन्य नियमों का गुच्छन या अनिश्चितता या विश्वसनीय सूचना या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो अनिश्चितता इसका सही उत्तर हो जाएगा। चयनों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियों की प्रक्रिया कहलाती है।
प्रबंधन करना, नियंत्रण करना, निर्णय लेना या नियोजन करना। तो सही विकल्प सी हो जाएगा, निर्णय लेना। आप अपनी बीमार माता जी के लिए दवा लेने जा रहे हैं। कुछ दूर जाने के बाद किसी तेज जाते वाहन से कुचल गए बच्चे को आप देखते हैं जिसका चालक भागने की कोशिश कर रहा है। आप क्या करेंगे? तत्काल घायल बच्चे को पास के अस्पताल में ले जाएंगे या वाहन चालक को पकड़ने की कोशिश करेंगे या पुलिस की घटना पुलिस को घटना के बारे में जानकारी देंगे या घायल बालक के माता पिता को सूचित करेंगे। तो स्वाभाविक सी बात है, इसमें पहला कदम आपका यही होगा, तत्काल घायल बच्चे को पास के अस्पताल में ले जाएंगे क्योंकि बच्चे के प्राण बचाना ज़्यादा ज़रूरी है। निर्णयन के बारे में निम्न कथनों में से कौन से सही हैं? यह कार्यवाही को निर्धारित करने का काम है। इसका अर्थ है विभिन्न विकल्पों में से एक विकल्प को चुनना। तो विकल्प बी दूसरा भी सही है और तीसरा है यह नीति निर्माण का पर्यायवाची है, तो यही कथन सही नहीं है। तो इस तरह से कथन एक और दो सही हैं। नीति निर्माण का पर्यायवाची इसको नहीं कहा जा सकता है क्योंकि निर्णय गलत भी हो सकता है। निर्णयन से संबंधित समस्याएं हैं कौन कौन सी? भय, उम्मीदों से भय, भय एवं झूठी आशा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भय और झूठी आशा जो है निर्णयन से संबंधित समस्या है। आप एक जिले के पुलिस सुप्रिटेंडेंट हैं। आपके पास एक महिला अपने ससुराल पक्ष द्वारा की जाने वाली घरेलू हिंसा के संबंध में एक शिकायत लेके आती है। राजनीतिक दबाव के कारण उसकी शिकायत स्थानीय थाने में दर्ज नहीं हुई है। एसपी के रूप में आप संबद्ध थाने से इसकी पुष्टि भी कर लेते हैं। इस स्थिति में आपकी पहली प्राथमिकता क्या होगी? तो महिला को राष्ट्रीय महिला आयोग के पास जाने को कहेंगे, उसके शारीरिक चोट की चिकित्सा रिपोर्ट लाने को कहेंगे, या फिर ससुराल पक्ष को बुलाएंगे और उनसे कहेंगे कि महिला को चोट ना पहुंचाएं, या थाने के अधिकारी को कहेंगे कि चिकित्सा परीक्षण के उपरांत उसका केस दर्ज करें। तो स्वाभाविक सी बात है कि विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। फिर है, दो मित्रों में से एक अध्ययनशील है और दूसरा मंचीय कलाकार भी है। दूसरे ही दिन उनकी परीक्षा है। इसी रात सुप्रसिद्ध नाटक हैमलेट का मंचन हो रहा है। दोनों क्या निर्णय करेंगे? अध्ययनशील नाटक की उपेक्षा करेगा और परीक्षा को महत्व देगा, जबकि दूसरा नाटक को। कलाकार मित्र उसे मनाने की चेष्टा करेगा नाटक देखने के लिए।
<coughs> माफ करिएगा, या अध्ययनशील मित्र मान सकता है। दोनों नाटक से दूर रहेंगे और परीक्षा की तैयारी में लगेंगे। तो विकल्प डी जो है सही उत्तर हो जाएगा। निर्णय निर्माण में त्रुटियां इस कारण होती हैं क्योंकि हम निर्णय निर्माण स्वतः शोध का उपयोग अनियोजित ढंग से करते हैं, अव्यवस्थित ढंग से करते हैं, उस सीमा से परे करते हैं जिनके लिए उन्हें बनाया गया है, या अन्य पक्षों पर ध्यान दिए बिना करते हैं। तो विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। निर्णय लेने में किसी न्याय न्यादर्श का निर्णय समानता और यादृच्छिक लगने वाले रूप में करना कहलाता है क्या? इसका विकल्प देख लेते हैं। प्रतिनिधिक स्वतः शोध, इंग्लिश वाला टर्म इसका देखना जरूरी है। निम्नलिखित में से एक को छोड़कर सभी एक मैनेजर या प्रबंधक को प्रभावी निर्णय लेने के वातावरण बनाने की प्रमुख कौशलपूर्ण योजना है। कौन इसमें नहीं है? दूसरों को निर्णय लेने के लिए प्रोत्साहित करना, नई बातों को करने के लिए तैयार रहना, पूर्ण रूप से केवल अपने ऊपर ही निर्भर रहना, या गुणात्मक सूचना के महत्व को पहचानना। तो विकल्प सी जो है इसमें शामिल नहीं होगा। पूर्ण रूप से अपने ऊपर निर्भर नहीं हुआ जा सकता। निम्नांकित में से तर्कणा का अंतिम सोपान कौन सा है? निगमन, तैयारी, प्रा प्राकल्पना या सत्यापन। तो सही जवाब है सत्यापन। कोई प्रबंधक किसी क्रेता को पहले खरीदी गई कोई वस्तु वापस करने में सहायता करता है तो वह सहारा ले रहा है किसका? योजनाबद्ध निर्णय का, गैर योजनाबद्ध निर्णय का, या अनिश्चयता का, या बुद्ध मूल तार्किकता का। तो योजनाबद्ध निर्णय का सहारा लेकर कोई प्रबंधक किसी क्रेता को पहले खरीदी गई कोई वस्तु वापस करने में सहायता करता है। फिर एक केस स्टडी वाला पुनः सवाल पूछ दिया गया है, इसको छोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं, बहुत बड़ा है, देख लीजिएगा, पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे। ऐसे सवालों में ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं होता है, सीधे हो जाते हैं आसानी से। निम्नलिखित में से एक को छोड़कर सभी एक मैनेजर या प्रबंधक को प्रभावी निर्णय लेने के वातावरण बनाने की प्रमुख कौशलपूर्ण योजना है, कौन इसमें नहीं है? तो वही सवाल जो है फिर से रिपीट कर दिया गया है। पूर्ण रूप से केवल अपने ऊपर निर्भर रहना इसका सही जवाब हो जाएगा। पुनः वही सवाल रिपीट किया गया है, इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और ये सवाल भी हमको लगता है पूरा पेज रिपीट हो गया है। खैर, सूचना प्रदत्त के प्रक्रमण हेतु व्यक्तिनिष्ठ अनुभव के उपयोग, आत्मविश्वास और आत्म अभिप्रेरणा पर आधारित निर्णय लेना क्या संदर्भित करता है? तो अंतर्दशी निर्णय लेने को संदर्भित करता है। जी हाँ, यहाँ आत्म अभिप्रेरणा की बात हो रही है, तो स्वाभाविक सी बात है कि आंतरिक पक्ष की बात हो रही है, तो इस तरह से विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। आप एक बहुत कुत्ते यार काम कर रहे हैं, रुक। फिर है, आप एक पुलिस अधिकारी हैं, एक मरीज का अस्पताल में निधन हो गया है और रिश्तेदारों को लगता है कि इसका जिम्मेदार डॉक्टर है। आपको सूचित किया जाता है कि रिश्तेदार डॉक्टर पर हमला कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? तो हम मतलब आप क्या करेंगे? तुरंत अस्पताल पहुंचेंगे और रिश्तेदारों को डॉक्टर पर हमला करने से पहले रोकेंगे। हाँ, सबसे पहला काम वही है। फिर अगला सवाल, आप एक सरकारी अधिकारी हैं, आपसे आरटीआई अधिनियम के अंतर्गत कुछ जानकारी मांगी गई है। आपको विश्वास है कि आप जानकारी मांगने वाले व्यक्ति को जानते हैं और आप आश्वस्त हैं कि जानकारी का दुरुपयोग किया जाएगा, तो आप क्या करेंगे? आप जानकारी ना देने के लिए उपाय ढूंढेंगे, या जानकारी दे देंगे, या गलत जानकारी देंगे, या जानकारी देने में जितनी संभव हो सके उतनी देर करेंगे। तो इस तरह से इनमें सबसे सही जो जवाब होगा वह विकल्प बी होगा, क्योंकि जानकारी देना जिम्मेदारी है आपकी। फिर आप एक कंपनी की सलाहकार परिषद के सदस्य हैं जिसके विरुद्ध एक शिकायत आई है। स्थानीय नगर निगम ने आपको तथ्यान्वेषी समिति का एक सदस्य बना दिया है, आप क्या करेंगे? उपयुक्त विकल्पों में से ए तथा बी दोनों सही हैं। समिति का काम स्वीकार करने से पहले परिषद की सदस्यता से त्यागपत्र दे देंगे, एकदम सही है। हितों के टकराव का हवाला देते हुए समिति की सदस्यता अस्वीकार कर देंगे, तो दोनों कथन सही हैं ताकि निष्पक्षता जो है बरकरार रहे। आप एक शैक्षिक संस्थान के शासी मंडल के सदस्य हैं। आप स्थानीय नगर निगम, ये पूरी केस स्टडी है, इसको छोड़ते हैं साथियों, अगली भी है, इसको देख लीजिएगा, पीडीएफ आपको दे दूंगा। केस स्टडी से छोड़कर, मतलब उसको छोड़कर आगे बढ़ते हैं। ज़्यादातर सवाल वैसे ही हैं, ये सब देख लीजिएगा, सारे सवाल केस स्टडी से ही संबंधित हैं। इस तरह से क्या सारे निकल जाएंगे क्या?
विविध वाला देखते हैं। केस स्टडी को हम लोग छोड़ते हैं, अब सीधे विविध पर आते हैं। केस स्टडी आप लोग खुद पढ़ लीजिएगा, उसमें कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। सहज ज्ञान निर्णय जो है अनुभव, भावनाओं और संचित फैसलों पर आधारित निर्णय है, एकदम सही जवाब है। इस कथन पर विचार कीजिए। विभिन्न विभागों के महत्वपूर्ण विवादों को निपटाने में न्यायालयों को बहुत समय लगता है। कौन सा सर्वाधिक उचित है? न्यायालयों को त्वरित निर्णय देने के लिए विशेष उपाय करने चाहिए। अपने विभागों के विवादों को निपटाने के लिए अधिकारियों को विशेष अधिकार देने चाहिए। दोनों कथन सही हैं। जो अल्पकालिक समायोजनों एवं दीर्घकालिक संरचनात्मक परिवर्तनों में समता बनाए रखे उसे कहेंगे क्या? संसाधन आवंटक। याद रखिएगा। फिर कथन और कारण दिए गए हैं। बीजों को बोने के पहले फफूंद रोधी में भिगो देना चाहिए, क्योंकि बिना फफूंद रोधी में भिगोए बीजों में अंकुरण नहीं होता है। तो कथन तो सही है लेकिन कारण गलत है। ये बात एकदम सही नहीं है, कुछ बीज अंकुरित हो जाते हैं। सभी चमकने वाली वस्तुएं सोना नहीं होती हैं, इसका अर्थ क्या होता है? किसी व्यक्ति को उसके रूप रंग के आधार पर आंकना नहीं चाहिए। देखिए एक तरह से मुहावरा पूछ दिया गया है, तो यही विकल्प सही हो जाएगा। फिर छः से नौ तक कहा गया है कि प्रत्येक शब्द के लिए एक संदर्भ दिया गया है। दिए गए विकल्पों में से वह शब्द अथवा वाक्यांश चुनिए जो तत्संबंधित संदर्भ में शब्द के अर्थ के सर्वाधिक निकट है। सहायक, मंत्री की ओर से उनके सहायक ने प्रश्नों का उत्तर दिया, तो यह सर्वाधिक निकट किसके होगा? सहयोगी के। याद रखिएगा सहायक ही सहयोगी होता है। फिर याचना, कातिल ने पीड़ित परिवार से दया याचना की, तो याचना का मतलब यहाँ पर एक तरह से मांगने की बात हो रही है, तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। हतोत्साह, प्रबंधक प्रोग्रामर के प्रदर्शन से हतोत्साहित हो गया, मतलब अप्रसन्न हुआ क्योंकि अपेक्षा के अनुरूप काम नहीं हुआ, तो हतोत्साहित और निराश हो गया, तो विकल्प ए सही उत्तर है। भंग, टेनिस खिलाड़ी ने पिछले विश्व रिकॉर्ड को भंग कर दिया, मतलब तोड़ दिया, तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा।
फिर है, विद्यालयों में विदेशी भाषाओं को बढ़ावा देने के पीछे मुख्य इरादा क्या है? भारतीय भाषाओं की अपेक्षा विदेशी भाषाओं को अधिक महत्व देना। विकल्प ए सही उत्तर है। फिर है, हमारे देश में संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा एक व्यक्ति को उपराष्ट्रपति चुना जाता है। इसका तात्पर्य यह है कि चुनाव के पहले व्यक्ति हमारे देश का नागरिक है। विकल्प डी सही उत्तर है। फिर है, विंसेंट एक अखबार वाला लड़का है जो हर सुबह 20 समाचार पत्रों को बांटता है। यह काम वह 30 मिनट में पूरा करता है। वह जब भी बीमार होता है तो अपने दोस्त कुमार को सभी 20 घरों में समाचार पत्रों को बांटने को कहता है। क्या है मतलब इसका? विंसेंट कुमार पर विश्वास करता है। विंसेंट अक्सर अपने काम से छुट्टी लेता है या जिन घरों में समाचार पत्र दिया जाता है वे एक दूसरे से बहुत दूर स्थित हैं, या विंसेंट समाचार पत्र वितरण के बाद कुछ अन्य काम करता है। तो विकल्प ए जो है सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि विंसेंट कुमार पर विश्वास करता है। वह जो मानता है कि सभी चीज़ें और जीवन की घटनाएं पूर्व निर्धारित होती हैं, एक भाग्यवादी होता है, याद रखिएगा। हम्म, जो हो रहा है भाग्य से हो रहा है, ये सब भाग्यवादी ही होते हैं। फिर है, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए। मैं तभी दूरदर्शन देखता हूँ जब ऊबा हुआ होता हूँ। मैं यदि अपने भाई के साथ होता हूँ तो कभी नहीं ऊबता। मैं जब कभी थिएटर जाता हूँ तो अपने भाई को साथ ले जाता हूँ। उपर्युक्त कथनों में कौन सा निष्कर्ष वैध है? यदि मैं उबा हुआ होता हूँ तो दूरदर्शन देखता हूँ। यदि मैं उबा हुआ होता हूँ तो अपने भाई के साथ, भाई का साथ चाहता हूँ। यदि मैं अपने भाई के साथ नहीं होता हूँ तो दूरदर्शन देखता हूँ। यदि मैं उबा हुआ नहीं होता हूँ तो दूरदर्शन नहीं देखता। यही उत्तर सही होगा। फिर से वैसा ही सवाल एक दिया है, देखते हैं। यदि तृतीय विश्व युद्ध कभी शुरू होता है तो वह संभवतया सभ्यता के अंत के साथ बहुत जल्द समाप्त हो जाएगा। उसे नाभिकीय शक्ति का दुरुपयोग ही प्रेरित करेगा। इस कथन के संदर्भ में कौन सा निष्कर्ष सही है? तृतीय विश्व युद्ध में नाभिकीय शक्ति का प्रयोग किया जाएगा, यही इसका सही कारण हो जाएगा। इसीलिए जो है युद्ध बहुत जल्दी सभ्यता के साथ ही समाप्त हो जाएगा। तो विकल्प ए सही उत्तर है। फिर से कथन दिए गए और उनका परीक्षण करना है।
एक पक्षी निरीक्षक क्लब में केवल उन्हें ही सदस्यता मिलती है जिनके पास द्विनेत्री हो, बाइनोक्यूलर। या फिर पक्षी निरीक्षक, एक दूसरा कथन, पक्षी निरीक्षक क्लब के कुछ सदस्यों के पास कैमरे भी होते हैं। तीसरा, जिन सदस्यों के पास कैमरे होते हैं वे फोटो प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं। तो कौन सा निष्कर्ष निकाला जा सकता है? पक्षी निरीक्षक क्लब के सभी सदस्यों के पास द्विनेत्री होता है, यही निष्कर्ष सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा अशक्तिकरण असशक्तिकरण के स्रोत के रूप में नहीं देखा जाता? सहभागी विकास। बाकी पूंजीवाद भी है, विकास के शीर्षोधोमुखी उपागम और गरीबी। सहभागी विकास जो है असशक्तिकरण के स्रोत के रूप में नहीं देखा जाता, तो विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह से साथियों तीनों वीडियो मिला के जो है हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। क्या? संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक कौशल। इतना जो है बार बार रिवाइज कर लिए, वीडियो देख लिए, तो इससे जो सवाल आएगा मुझे उम्मीद है कि अब गलत नहीं होगा। केस स्टडी वाले सवाल हैं वो आप लोग खुद ही कर लेंगे। बाकी जो ऊपर के थे सवाल संप्रेषण से संबंधित, उनको मैंने विधिवत समझाने का प्रयास किया है जितना समझा सकता हूँ अपनी कुव्वत के अनुसार। बाकी आप लोग खुद ही उसको समझिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और टेलीग्राम चैनल target current, target C small ही रखिएगा, Target Current ए के एक दो तीन, इसको ज्वाइन करिएगा। यहीं पर आपको यह पूरी पीडीएफ मिल जाएगी और यहीं पर करंट अफेयर्स की डेली क्विज चल रही है, तो उसमें भी अपनी भागीदारी सुनिश्चित करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद। और हाँ, अगली क्लास मार्च के करंट अफेयर्स जो बचा हुआ है उससे संबंधित होगी। धन्यवाद।